इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप अपनी फेसबुक की स्टोरी को किस तरह से हाइड कर सकते हो। इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फेसबुक को ओपन करना है। फेसबुक को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे इस प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करना है। प्लस वाले आइकॉन पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे स्टोरी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। स्टोरी पे क्लिक करने के बाद आपको कोई भी एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है। फिर गाइस आपको जो है यहाँ पे privacy वाला ऑप्शन दिखेगा, आपको सिंपली इस privacy वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। privacy पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे hide from hide story from पे क्लिक करना है। और गाइस जिस भी पर्सन से आपको अपनी स्टोरी को हाइड करना है सिंपली उसे सेलेक्ट कर लीजिए। या गाइस अगर आपको अपनी सारी स्टोरी को जो है हाइड करना है, इसके लिए आपको सिंपली इन थ्री लाइंस पे क्लिक करना है। सबसे ऊपर थ्री लाइंस पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सेटिंग वाले आइकॉन पे क्लिक करना है। सेटिंग्स वाले आइकॉन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। यहाँ पे आपको सिंपली स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ पे ऑडियंस एंड विजिबिलिटी वाले ऑप्शन के अंदर एक और ऑप्शन मिलेगा स्टोरीज़। सो गाइस आपको सिंपली इस स्टोरीज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। स्टोरीज़ वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे फ्रेंड वाला ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ फ्रेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और गाइस यहाँ पे फिर से आपको वही मिल रहा है, फ्रेंड एक्सेप्ट या स्पेसिफिक फ्रेंड। सो गाइस आपको जो है यहाँ पे जिस भी फ्रेंड से आपकी आईडी हाइड करनी है सिंपली उसे सिलेक्ट कर लीजिए, या गाइस जिस भी फ्रेंड को अपनी स्टोरी दिखानी है उसे सिलेक्ट कर लीजिए और गाइस सेव कर दीजिए। सो गाइस इस तरह जो है आप अपने फेसबुक की स्टोरीज़ को हाइड कर सकते हो। सो गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके जाना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।